मणिपुर में महिलाओं को निर्वस्त्र कर घुमाने के मामले की जांच जो है वो अब सीबीआई ने शुरू कर दी है और 4 मई को ये घटना हुई थी जिसका वीडियो 19 जुलाई को वायरल हुआ था। इस मामले में अब तक आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और इसमें वीडियो बनाने वाला आरोपी भी शामिल है। पुलिस ने मोबाइल भी जब्त कर उसे जांच के लिए भेजा है और गृह मंत्रालय के निर्देश पर सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की है। सीबीआई ने जिन धाराओं में एफआईआर दर्ज की है उसमें हत्या, अपहरण और यौन उत्पीड़न की धारा भी शामिल है।
मणिपुर में दो महिलाओं की अश्लील परेड कराने और उनके साथ गैंगरेप करने के आरोप में सीबीआई ने मणिपुर पुलिस की एफआईआर को री रजिस्टर कर लिया है और इस पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है। ये जो एफआईआर है वो हत्या, गैंगरेप, अपहरण समेत 12 संगीन धाराओं में दर्ज हुई है और सीबीआई ने इस पूरे मामले की जांच जो है वो शुरू कर दी है। सीबीआई की टीम बहुत जल्दी ही मणिपुर जाएगी और जहां पर ये घटना हुई है वहां पर जाकर जांच शुरू करेगी। सीबीआई के साथ उसके जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट हैं उनकी भी टीम होगी। वहां जाकर जो इस मामले में आई विटनेस हैं उनके बयान भी दर्ज किए जाएंगे और साथ में जो पीड़ित महिलाएं हैं उनके स्टेटमेंट भी सीबीआई रिकॉर्ड करेगी। ये जो पूरा मामला है वो चार मई का है, लेकिन घटना के करीब दो महीने बाद इस पूरे घटना का जो वीडियो है वो वायरल हुआ और उसके बाद मणिपुर पुलिस ने अठारह मई को केस दर्ज किया। इस मामले में मणिपुर पुलिस ने कुल सात आरोपी गिरफ्तार किए हैं, जिसमें एक नाबालिग लड़का भी है, घटना का मास्टरमाइंड भी है और वो शख्स भी है जिसने अपने मोबाइल से इस पूरी घटना का वीडियो बनाया था। तो अभी जो उसका मोबाइल है वो फॉरेंसिक जांच के लिए भेजा गया है। सीबीआई अब तक की जांच में मणिपुर पुलिस ने जो सबूत इकट्ठा किए हैं उन सभी सबूतों को लेगी और अपनी जांच को आगे बढ़ाएगी। अभी तक इस मामले में कुल सात आरोपी मणिपुर पुलिस पकड़ पाई है। अब सीबीआई जांच शुरू करेगी और तकनीकी जांच के आधार पर अपने केस को आगे बढ़ाएगी। तो कुल मिलाकर ये मामला अभी आ, सुप्रीम कोर्ट में भी है और सुप्रीम कोर्ट में भी इस मामले की सुनवाई हो, होनी है, लेकिन गृह मंत्रालय के आदेश पर सीबीआई ने इसमें बारह संगीन धाराओं में केस दर्ज कर लिया है और पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है।